नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। बिंदुओं को जोड़िए, डॉट्स को जोड़िए तो एक बड़ी तस्वीर बनती है। इसी तरह से छोटी-छोटी खबरों को अगर आप जोड़िए तो एक बड़ी तस्वीर बनती है। जो तस्वीर बनती है, दिखाई देती है, वो डराने वाली तस्वीर है। वो भारत के लिए बड़ी चिं-, चिंता की बात है। और जो, जिनका भी डेमोक्रेसी में यकीन है, जिनका भी, अ, कानून के राज में यकीन है, जिनका संविधान में यकीन है, उन सब के लिए ये चिंता की बात है। मैं तीन चार छोटी-छोटी खबरों को जोड़कर आपको बता रहा हूँ कि देश में इस समय किस तरह का माहौल बनाने की कोशिश हो रही है। एक कोशिश जो उसका, उसका मुख्य उद्देश्य है कि भारत में एक संवैधानिक संकट खड़ा किया जाए और उस संकट का ठीकरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी के सर फोड़ा जाए। अब आप देखिए किस तरह से काम हो रहा है। पश्चिम बंगाल का विधानसभा का सत्र, उसका सत्रावसान कैबिनेट की सिफारिश पर राज्यपाल ने किया, लेकिन उसके बारे में ट्वीट करते हैं तमिलनाडु के मुख्यमंत्री कि गवर्नर ने मनमाने तरीके से बिना कैबिनेट की सिफारिश के अचानक विधानसभा का सत्र स्थगित कर दिया। क्यों स्थगित किया गया? उसके लिए जो है, जो लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम है वो शुरू हो गया कि दरअसल विधानसभा में गवर्नर के खिलाफ एक प्रस्ताव आने वाला था, निंदा प्रस्ताव आने वाला था, उसको रोकने के लिए गवर्नर ने किया। सवाल यह है कि सरकार अगर ऐसा प्रस्ताव लाना चाहेगी तो अगले सत्र में ला सकती है, किसी सत्र में ला सकती है, पहले भी ला सकती थी सत्रावसान से पहले, तो गवर्नर उसको रोक नहीं सकते थे। लेकिन ये, ये बनाया गया कि दरअसल पश्चिम बंगाल के गवर्नर जगदीप धनखड़ ये केंद्र के आदमी हैं, ये बीजे खुलेआम कहती हैं मुख्यमंत्री कि ये बीजेपी के आदमी हैं, बीजेपी के कार्यकर्ता की तरह काम करते हैं, ये संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति के लिए कहा जाता है। मुख्यमंत्री जितने प्रोटोकॉल हैं उनका उल्लंघन करती हैं। 26 जनवरी को गवर्नर को रिसीव नहीं करती, 15 अगस्त को जो एट होम होता है गवर्नर का उसमें शामिल नहीं होती, ट्विटर पर उनको अनफॉ-, ब्लॉक करती हैं, उसके अलावा लगातार उनके खिलाफ बयान देती हैं। ये, ये पश्चिम बंगाल। अब देखिए तमिलनाडु में क्या हुआ। तमिलनाडु में गवर्नर के एड्रेस से दो शब्द निकाले गए। आप अंदाज़ा लगाइए कि वो दो शब्द क्या हो सकते हैं। वो दो शब्द थे जय हिंद। भारत में जय हिंद बोलना अगर असंवैधानिक हो जाएगा, अगर गैर कानूनी हो जाएगा, अगर गलत हो जाएगा, तो आप समझिए कि ये कौन सी मानसिकता है, किस मानसिकता के तहत ये किया जा रहा है।
गवर्नर के एड्रेस से, राज्यपाल के संबोधन से जय हिंद क्यों निकाला गया, उसकी क्या ज़रूरत पड़ गई? और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री MKStalin किस दिशा में ले जाना चाहते हैं राज्य को, किस तरह का राज्य चाहते हैं, किस तरह के वो संवैधानिक व्यवस्था चाहते हैं? और उनके जो समर्थक हैं उनसे भी सवाल है कि इस मुद्दे पर क्यों चुप रहे, क्यों किसी ने इसका इसका विरोध नहीं किया कि भाई जय हिंद को कैसे आप रोक सकते हैं। लेकिन ऐसा हुआ और कोई किसी विपक्षी दल ने चूं तक नहीं किया, कोई बयान नहीं आया, कोई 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 जो है किसी ने विरोध का कोई स्वर नहीं कहीं से उठा। तो इसका मतलब है कि मौन जो है वो स्वीकृति का लक्षण माना जाता है। अगर सब चुप हैं तो इसका मतलब है कि सहमति है, मूक सहमति है, और ये बड़ा खतरनाक ट्रेंड है। केरल में राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान वो सरकार के रवैये से आजिज़ आकर कहते हैं कि मुझसे आप जो वाइस चांसलर्स के विश्वविद्यालयों के कुलपति की नियुक्ति का अधिकार है वो ले लीजिए, मुझे मुझे नहीं चाहिए। सरकार उनको कठपुतली की तरह चलाना चाहती है। सरकार चाहती है कि जो गवर्नर का अधिकार है उसमें भी सरकार फैसला ले, गवर्नर चुपचाप उस पर दस्तखत कर दे, रबर स्टैंप बनकर रहे, संविधान की बात न करें, कानून की बात न करें, कानून के कानून के मुताबिक चलने की बात न करें, सरकार को सावधान न करें कि वो गलत कर रही है, वो संविधान का की जो अपेक्षा है उससे उसके मुताबिक काम नहीं कर रही है। जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो दो खबरें आई हैं, दोनों कल की हैं। एक तमिलनाडु की है। तमिलनाडु में यूक्रेन में फंसे छात्र छात्राएं भारत सरकार उनको वापस लेकर आई। एयरपोर्ट पर उनको रिसीव करने के लिए तमिलनाडु सरकार के एक मंत्री गए और वहाँ पर छात्र छात्राओं ने भारत माता की जय के नारे लगाए, मोदी जिंदाबाद के नारे लगाए। और क्या किया तमिलनाडु सरकार ने? उसके बाद तमिलनाडु सरकार ने ये इंश्योर किया, ये निर्देश दिया कि किसी भी चैनल पर ये विजुअल ना चलाया जाए। लगभग सारे चैनलों ने सरकार के इस आदेश का पालन किया। सिर्फ एक चैनल थांटी, जो तमिल चैनल है, उसने इस विजुअल को दिखाया, जिससे भारत के बाकी लोगों को पता चला कि ये हुआ था एयरपोर्ट पर। भारत माता की जय बोलना क्या अपराध हो जाएगा? क्या भारत माता की जय बोलने पर रोक लगेगी? मोदी से नफरत समझ में आती है, लेकिन भारत माता की जय, जय हिंद, इससे नफरत, इसका विरोध, ये देश को किस दिशा में ले जाने की कोशिश है? ऐसे लोगों का असली मकसद क्या है? दूसरी खबर है, वो तेलंगाना से है। तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर, KChandrashekarRao ऐसा काम करने जा रहे हैं जो संविधान 1950 में बनने के बाद से आज तक किसी मुख्यमंत्री ने नहीं किया।
सात March से तेलंगाना विधानसभा का बजट सत्र शुरू होने जा रहा है। ये परंपरा है पूरे देश में, वो विधानसभा में भी होता है, लोकसभा में भी होता है कि जब कैलेंडर ईयर का पहला सत्र होता है और आमतौर पर वो बजट सत्र ही होता है, तो राष्ट्रपति केंद्र में और राज्यपाल राज्यों में दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करते हैं। वहाँ उनका भाषण होता है और भाषण उनका कोई अपना निजी नहीं होता कि स्वेच्छा से कुछ भी बोल सके। वो भाषण सरकार तैयार करती है, राज्यों में राज्य सरकार और केंद्र में केंद्र सरकार। वो तैयार करके देती है राष्ट्रपति को या राज्यपाल को और वही वही वो पढ़कर सुनाते हैं, बोलते हैं। इस पर भी तेलंगाना की राज्य सरकार को ऐतराज़ है। पहली बार विधानसभा के बजट सत्र का की जो अधिसूचना जारी हुई है कि सात March से होगा, उसमें अलग दोनों सदनों के विधानसभा और विधान परिषद के सत्रों की के शुरुआत की अधिसूचना जारी हुई है, लेकिन संयुक्त अधिवेशन नहीं होगा। ये आज की तारीख तक का जो है वो फैसला है। बदल जाए तो मैं नहीं जानता, लेकिन जो अधिसूचना जारी हुई है उसमें कहीं ये नहीं कहा गया है कि जो है राज्यपाल दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करेंगी। तमिलसाई सुंदरराजन वहाँ राज्यपाल हैं, तमिलनाडु के रहने वाली हैं वो। उनसे डर क्या है केसीआर को? उनको डर ये है, अब जो उनके पार्टी के लोग कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, उनको डर ये है कि उस संबोधन में जो सरकार लिख के देगी उसमें मोदी सरकार के खिलाफ बातें कही जाएंगी और हो सकता है कि राज्यपाल उनको न पढ़ें। राज्यपाल का जो भी भाषण होता है, कई बार हंगामा होता है, हल्ला होता है, बहिष्कार होता है, अक्सर ये होता है, आजकल पिछले 25-30 सालों से ऐसे ही चल रहा है विधानसभाओं में कि उनका भाषण पढ़ा हुआ मान लिया जाता है, क्योंकि लिखित भाषण होता है, वो रिकॉर्ड में चला जाता है। अगर वो नहीं भी पढ़ते, ये ये पहली बात तो ये है कि उन्होंने ये एज्यूम कर लिया है, ये कल्पना कर ली है कि वो ऐसा करने वाली थी। मान लीजिए कि वो ऐसा करने वाली भी थी, तब भी जो है वो भाषण तो उनका सदन के रिकॉर्ड में आता ही, लेकिन एक आशंका जो आपके मन में है जो निर्मूल हो सकती है, उसके आधार पर आप एक सत्तर पचहत्तर साल से बनी हुई परंपरा को तोड़ने जा रहे हैं, संविधान की परंपरा को बदलने जा रहे हैं। तो इससे पता चलता है कि संविधान के प्रति आप कितने गंभीर हैं, संविधान के प्रति आपके मन में कितनी श्रद्धा सम्मान है। तो मामला ये है कि संविधान के खिलाफ जाएंगे, देश के खिलाफ जाएंगे और अपने राज्य के खिलाफ जाएंगे, लेकिन मोदी का विरोध करेंगे हर हालत में।
ये मोदी विरोध इस हद तक पहुँच गया है जिसमें राजनीतिक विरोध से आगे बढ़कर, मैं ये बात कई बार कह चुका हूँ, फिर कह रहा हूँ, राजनीतिक विरोध से बढ़कर मोदी विरोध नफरत में बदल चुका है। और इसके लिए मोदी के खिलाफ, मोदी को कमज़ोर करने के लिए, मोदी पर हमला करने के लिए, अगर देश के खिलाफ और अपने राज्य के खिलाफ, संविधान के खिलाफ, कानून के खिलाफ जाना पड़े तो जाने के लिए कुछ लोग तैयार हैं। अब आप देखिए, इन तीनों को जोड़िए और इसमें महाराष्ट्र को भी जोड़ लीजिए। महाराष्ट्र की सरकार का भी राज्यपाल से जो है लगातार झगड़ा चलता रहता है। ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हो रहा है कि केंद्र में एक पार्टी की सरकार है, राज्य में दूसरी पार्टी की सरकार है। ऐसा नहीं हो रहा है कि मोदी जब से प्रधानमंत्री बने हैं तब से ये शुरू हुआ है, उससे पहले भी होता रहा है। अब भी ऐसे राज्य हैं जहां भाजपा की सरकार नहीं है राज्य में, फिर भी राज्यपाल से इस तरह के झगड़े नहीं हैं, इस तरह का विवाद नहीं है, जैसा महाराष्ट्र में है, जैसा तमिलनाडु में है, जैसा पश्चिम बंगाल में है, जैसा तेलंगाना में है। क्यों हो रहा है ये? ये निशाना बनाया जा रहा है राज्यपाल को, लेकिन निगाहें कहीं और पर हैं, निगाहें हैं केंद्र पर, निगाहें हैं मोदी सरकार पर। तो ये जो कुछ दिन पहले आपने सुना था कि एक सम्मेलन होने वाला है दिल्ली में, जिसमें ये, ये इन चार मुख्यमंत्रियों के अलावा कुछ लोग शामिल होने वाले हैं, कि केंद्र जो है राज्यों के साथ सौतेला व्यवहार कर रहा है, केंद्र राज्य संबंध खराब हो रहे हैं, राज्यों को अपने अधिकार के लिए असर्ट करना चाहिए। ये सुनने में तो बात बड़ी अच्छी लगती है, लेकिन दरअसल ये मोदी से ज़्यादा संविधान पर हमला है। संविधान के खिलाफ जाने का जो है वो एक तरह से इरादा नज़र आ रहा है कि हम संविधान को नहीं मानते, हम जो कह रहे हैं वो संविधान होना चाहिए। मंशा ये है, इस नीयत से ये सब किया जा रहा है। तो ये देश को कमज़ोर करने की कोशिश है। और मोदी पर हमला, मोदी से नफरत, ये 20 साल का इतिहास बताता है कि मोदी पर जितना ही बड़ा हमला हुआ है, मोदी की ताकत उतनी ज़्यादा बढ़कर निकली है। उसकी उसकी वजह यह है कि लोगों को, आम लोगों को मोदी की बात पर भरोसा है, उनकी नीयत पर भरोसा है, उनकी नीतियों पर भरोसा है। नाराज़गी, असंतोष सब जगह हो सकता है, लेकिन अगर किसी एक नेता पर इस समय देश भरोसा करता है, ये ये मानकर भरोसा करता है कि जो भी अगर इन्होंने गलत भी किया है तो गलत नीयत से नहीं किया है। ये ये बात पच नहीं रही है बहुत से नेताओं को। उनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि मोदी को हराएं कैसे, मोदी को हटाएं कैसे, और अपनी इस निराशा और हताशा में वो इस तरह के कदम उठा रहे हैं। के केसीआर जो आज करने जा रहे हैं, जो करने की मंशा जताई है, घोषणा की है, आप देखिएगा कि आने वाले दिनों में और राज्य जो मोदी विरोधी हैं, जो मोदी से नफरत करने वाले हैं, वो इसका अनुपालन करेंगे, वो भी इसी रास्ते पर चलेंगे। एक नई समस्या, एक नया संकट खड़ा होगा।
मुख्यमंत्री और राज्यपाल के संबंधों का। और मुख्यमंत्री राज्यपाल के संबंधों का मतलब है केंद्र और राज्य के संबंधों का। जहाँ कोई समस्या नहीं है वहाँ समस्या खड़ी करने की कोशिश हो रही है। असल में मोदी विरोधियों को समझ में नहीं आ रहा है कि उनकी रणनीति क्या हो, उनकी लड़ाई कैसे चले, वो कैसे जो है मोदी के विरोध में जनमानस बना पाएँ। जितना वो कोशिश कर रहे हैं मोदी के विरोध की, उतना मोदी की ताकत बढ़ रही है। लेकिन इसके बावजूद कोशिश ये है कि अब हम सब मिलकर इस तरह का माहौल अगर बनाएं तो हो सकता है कामयाब हो जाएं। बुरी नीयत से किया गया, बुरी, बुरे इरादे से शुरू किया गया कोई काम कभी सफल नहीं होता। इसलिए जो ये कोशिश हो रही है ये सफल तो नहीं होगी। ये, ये मुझे इस बात का यकीन है कि इस देश के संविधान में, इस देश की लो, के लोगों के विवेक में भरोसा अगर जिसको है वो मान कर, उसे मान कर चलना चाहिए, यकीन करना चाहिए कि ये लोग कामयाब नहीं होंगे। लेकिन उससे जो माहौल बिगड़ेगा, उससे जो परिस्थितियां बनेंगी, उसका नुकसान किसको होगा? उसका नुकसान अल्टीमेटली आम आदमी को भुगतना पड़ेगा। लेकिन इन लोगों को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और आप देखिए आने वाले दिनों में ख़ास तौर से 2024 के लोकसभा चुनाव के मद्देनज़र ये, ये जो कैंपेन है, ये जो अभियान है, ये और तेज़ होने वाला है, ये रुकने वाला नहीं है। और ये, ये अभियान जो है सिर्फ और सिर्फ कटुता और वैमनस्य पैदा करेगा। लेकिन इसके लिए ये, ये, ये जो नेता हैं, ये जो पार्टियां हैं, ये जो राज्य सरकारें हैं, तैयार हैं। उनको लगता है कुछ भी हो, कितना भी बुरा हो, लेकिन कोई रास्ता निकलना चाहिए कि मोदी को हटा सकें। उन मोदी को जनतांत्रिक तरीके से नहीं हटा सकते, बैलेट से मतलब वोट से नहीं हटा सकते। ये मत-, इन लोगों की ये इस अभियान से ये पता चलता है, ये इस निष्कर्ष पर पहुंच चुके हैं कि मोदी को हम वोट से नहीं हटा सकते तो हमको दूसरे तरीके खोजने पड़ेंगे। और उन्हीं दूसरे तरीकों में ऐसे तरीके खोजे जा रहे हैं जो संविधान सम्मत किसी भी दृष्टि से नहीं कहे जा सकते। तो इसलिए जो ये कोशिश हो रही है ये कामयाब भले न हो, लेकिन बहुत बड़ा नुकसान करके देश का जाएगी, ऐसा मुझे लगता है। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।